हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आप ही के चैनल CRICKET FANTASY 11 पर। भाइयों, मैं इस वीडियो में बात करूंगा USGC vs BER के बीच ECS T10 resident series का आज का दिन का पहला मैच खेला जाएगा। भाइयों, मैं इस मैच को डीपली एनालिसिस करूंगा, साथ ही साथ दोस्तों हम सभी प्लेयर का स्टैट जानेंगे। इसी के साथ भाइयों हम जानेंगे अभी तक के जितने भी मैच खेले जा चुके हैं उन सभी मैच में कौन से प्लेयर ने लगातार कैसा परफॉर्मेंस करा है, उसी के बेस पर अपनी एक ड्रीम इलेवन की अच्छी टीम क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ भाइयों हम जानेंगे कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेगा स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के लिए। तो भैया प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर वॉच करना। अगर भैया पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भैया बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके ज़रूर रखना, क्योंकि हम रोजाना सभी मैचों की वीडियो डीपली एनालिसिस के साथ इसी चैनल पर कवर करते हैं। तो भैया बात कर लेते हैं इस मैच के बारे में विकेट कीपर सेक्शन से। तो भैया पहले प्लेयर की बात कर लेते हैं जी मनोहरन की। अगर भैया इस प्लेयर के लास्ट दो मैचों की परफॉर्मेंस की बात करें इस सीजन के, तो भैया पहले मैच में इसने 26 रन बनाए थे, दूसरे मैच में 3 रन। बंदा लास्ट मैच में फ्लॉप था, लेकिन एक मैच की बात करें एवरेज बैटिंग करी थी। अगर भैया बैटिंग पोजीशन की बात करें आपको ओपन करता हुआ दिखाई देगा, तो कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाता है स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के लिए। अब बात कर लेते हैं भैया सेकंड प्लेयर की आर डेविस की। अगर भैया इस प्लेयर के लास्ट दो मैचों की परफॉर्मेंस की बात करें इस सीजन के, तो भैया पहले मैच में इसने 0 रन बनाया था, दूसरे मैच में 10 रन। बंदा दोनों ही मैचों में फ्लॉप है। अगर बैटिंग पोजीशन की बात करें तो आपको भैया ये वन डाउन पर बैटिंग करता हुआ दिखाई देगा, बैटिंग के आने के ज़्यादा चांस है। अगर भैया इस मैच में बंदा खेलता है तो आप इसको ग्रैंड लीग की 2 से 3 टीमों के अंदर जरूर ट्राई करिएगा। तो भैया यहाँ से दो ही प्लेयर इंपॉर्टेंट थे, मैंने दोनों ही प्लेयर का आपको स्टैट्स बता दिया है, बाकी किसी प्लेयर पर आपको ध्यान नहीं देना है। तो भैया आप बात कर लेते हैं बैट्समैन सेक्शन में पहले प्लेयर की के सिंह की। अगर भैया इस प्लेयर की बात करें लास्ट दो मैचों की, तो भैया पहले मैच में इसने 2 विकेट निकाले, दूसरे मैच में 1 विकेट निकाला। बंदा कंटिन्यू विकेट निकाल कर दे रहा, लेकिन बैटिंग से कोई इतना बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं करा। बैटिंग पोजीशन की बात करें तो भैया आपको फिफ्थ राउंड पर बैटिंग करता हुआ दिखाई देगा। अगर बॉलिंग की बात करें ना तो आपको एक ओवर कंफर्म बॉलिंग डालता हुआ दिखाई दे सकता। तो भैया अगर इस प्लेयर को आप ट्राई कर रहे हो ना तो केवल ग्रैंड लीग में ही ट्राई करिएगा, ठीक है। स्मॉल लीग की टीम के लिए दोस्तों मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, इससे बेस्ट प्लेयर दोस्तों मैं आगे बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखते रहना। तो भैया अब बात कर लेते हैं सेकंड प्लेयर की एस टेकनिजी की। अगर भैया इस प्लेयर की बात करें ना लास्ट दो मैचों की, तो भैया पहले मैच में उनतालीस ओवर आए थे, दूसरे मैच में 45 रन। ये भी भैया लगातार टीम के लिए बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहा है। अगर बैटिंग पोजीशन की बात करें तो आपको ओपन करता हुआ दिखाई देगा, तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाता है स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के लिए।
वहीं से दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्लेयर की, बी सोरा गनवी की। अगर भैया इस प्लेयर की बात करें ना लास्ट दो मैचों के, तो पहले मैच में इसने बीस रन बनाए थे, दूसरे मैच में बाईस बना के दो विकेट। देखो भैया लास्ट मैच इसने विकेट भी निकाले और बैटिंग से भी अच्छे खासे पॉइंट दिए थे। अगर बैटिंग पोजीशन की बात करें ना भैया, आपको सेकंड डाउन में बैटिंग करेगा और प्लस दो ओवर की कंफर्म बॉलिंग डालेगा, तो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाता है, हार्ड हिटर बैट्समैन है। तो भैया आप इसको ना ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन आज के मैच में जरूर ट्राई करना, क्योंकि एक एक्सपीरियंस प्लेयर है, आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट देने वाला है, ठीक है। आर ग्रोवर की बात कर लेते हैं भैया, अगर इस प्लेयर के लास्ट थ्री मैचों की परफॉर्मेंस की बात करें तो भैया पहले मैच में दो रन बनाए थे, दूसरे मैच में चालीस रन, तीसरे मैच में चौंसठ रन। भैया देखो लास्ट मैच में काफ़ी शानदार पारी खेली थी बंदे ने, लगातार बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहा है टीम के लिए। बैटिंग पोजीशन की बात करें आपको ओपन करता हुआ दिखाई देगा, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाता है स्मॉल लीग के लिए, कैप्टनसी के लिए एक मस्ट पिक रहेगा, ठीक है। वहीं से दोस्तों नेक्स्ट प्लेयर की बात कर लेते हैं आर नागराजा की। अगर भैया इस प्लेयर की बात करें ना लास्ट दो मैचों की, तो भैया पहले मैच में उसने नौ रन बना के एक विकेट निकाला था, दूसरे मैच में तीन रन बना के एक विकेट निकाला था। ये भी भैया कंटिन्यू विकेट निकाल कर दे रहा है। बैटिंग पोजीशन की बात करें ना तो आपको फोर्थ नंबर बैटिंग करेगा, दो ओवर कंफर्म बॉलिंग डालेगा। तो ये दोस्तों एक इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाता है स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों मैं इसी प्लेयर को बता रहा था, आप के सिंह से अगर कंपेयर करोगे ना तो आर नागराजा से मस्ट पिक रहेगा, क्योंकि इसके बैटिंग आने के जल्दी चांस है और दो ओवर भी डाल रहा है और के सिंह भैया यहाँ से केवल एक ही ओवर डाल रहा है, ठीक है। तो इस बात का आपको ज़्यादा ध्यान देना है। अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से। देखो भैया आपको ऑलराउंडर सेक्शन से चार प्लेयर मिलेंगे, मैं चारों प्लेयर का आपको स्टैट्स बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ से आई बुखारी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर का, यहाँ से दोस्तों खुशू कुंतल आपके लिए दूसरा पिक रहेगा, यहाँ से भैया हमारे पेडी भैया आपके लिए तीसरा पिक रहेगा। चौथा प्लेयर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ महानंदी। देखो भैया अगर इस प्लेयर को आप ट्राई करना है ना तो यहाँ से हमारे पेड्डी को ड्रॉप करके महानंदी को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। वो आपके ऊपर रिस्क है। यहाँ से दोस्तों मैं सजेस्ट करूँगा आप स्मॉल लीग में भी महानंदी को ही लेकर चलना और भैया ग्रैंड लीग की टीम में एन महानंदी को ट्राई करना। तो भैया बॉलिंग की बात कर लेते हैं। अगर बॉलिंग की बात करें तो भैया पहला प्लेयर एन रायन रहेगा, इस जहाँ पर इंपॉर्टेंट पिक रहेगा। यहाँ से दोस्तों तीसरे प्लेयर की बात कर लेते हैं करीकर, ठीक है। आपको लिए तीन दोस्तों पिक रहेंगे स्मॉल लीग के लिए। ग्रैंड लीग में आपको क्या करना है, ग्रैंड लीग में एक प्लेयर को दोस्तों यहाँ से ड्रॉप करके यहाँ से आप दोस्तों ये मोहम्मद को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ये दोस्तों मेरी तीसरी पिक रहने वाली है इस मैच के लिए। दोस्तों यहाँ से आप अमर खिल को ट्राई कर सकती हो। दोस्तों मैंने दो पिक आपको ग्रैंड लीग के लिए बता दी है। तो भैया मैं आपको टीम का प्रीव्यू दिखा देता हूँ। ये दोस्तों मेरे टीम का प्रीव्यू रहने वाला है स्मॉल लीग की टीम में। मैंने आन कारीगर को कैप्टन दिया इसमें और एस्टेकनी जी को वाइस कैप्टनसी दी है, ठीक है। स्मॉल लीग की टीम है। फाइनल टीम टॉस का टेलीग्राम पर मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा, वहाँ से आकर ईजिली ज्वाइन हो जाना। अगर भैया थोड़ी सी वीडियो अच्छी लगी।